यूपी के बरेली में पती पतनी के विवाद में बीच पचाव करने गए एलेक्ट्रिशियन को पीट दिया गया चहरे पे छोट लगने की वज़ा से यूबक की हालत बिगड गई सहर के एक निजी अस्पताल में उपचार के लिए ले जाते समय उसने अपना दम तोड़ दिया पुलिस ने सब को कपजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया आपको बताते चलें प्रेमनगर इंस्पेक्टर अवनी सियादम ने बताया कि मामूली विवाद में यूबक के सर में चोट लगने से मौथ हुई है आज जिनान 17 मुई को जाल 21 को थाना प्रेमनगर के मौला जाटापुरा में नवीन नाम की विप्ति का अपनी पतनी से जगड़ा हो रहा था इस पर पडोसी अर्जुन ने आपत्ती की इस पर पती पतनी के मामले में हस्तचेव कनने पर नवीन ने आग बगूला होकर अर्जुन के सर पर एक गुसा मार दिया जिसकी दोराने इलाज एक प्राइवेट अस्पताल में मृत्ती हो गई है अर्जुन के भाई की तरीर पर थाना प्रेम नगर में 304 आईपीसी का मुकर्णा पंदीगर किया गया है और अग्युक्त नहीं की जिफताड़ी के प्रियास जाए प्रेम नगर थाना च्छेत्र के जाटब पुरा का रहने वाला अरजुन कुमार पुत्र प्रेम संकर लेक्रिशियन था अर्जुन की ँमा राज्कुमारी हॉम गाड है राज्कुमारी अपना घर बनवा रही है जिस वज़ा से वैं पडोस के मकान में किराय पर रह रही हैं आज सुबै पडोस के रहने वाले नवीन और उसकी पत्नी दीपमाला के बीच में किसी बात को लेकर कहा सुनी हो गई किसी विवाद में नवीन ने पत्री को पीट दिया बीच बचाव में गए अर्जुन को भी नवीन ने पीट दिया सर में चोट लगने से अर्जुन की हालत बिगड गई अर्जुन ने घर जाकर घटना की जानकारी अपनी मा को दी जे सम्मारे जे कनिन में आई से पकड़ता हुआ चला आया मैं थाने गई तो थाने वालों कह रहा है इसकी का नम अफिर वो इस पक्टर सहाब आईंगे ताही वो क्या नम है और प्रव्ट लिखाई लिग में अब ट्बारी लिखाई तो बहुँत्व लिए चैन से पर बासे प्रणदा ओंजलोग वो फिर हम लेंगे खुश लोग पनाने में भीता लिए इसको वह अप्लीकेसन मिना देन रहा हैं मेरे हाथ मैंसे छीनी मेरे मेरे लाटना की तमा झना देुक है उसके तभडा और हाई मैं लिकार Olá प्रीकेसन एकाइक वहास मैं ले गई खुष लोग उसकी आ विख़ olmot cep अप्ले करवा ले वार नहीं dos जिसके बाद दोनों प्रेम नगर थाने पहुंचे जहां दोनों पक्षों में समझोता हो गया और नवीन की पत्नी दीपमाला अरजन का इलाज कराने एक निजी अस्पताल ले गई जहां उसकी हालत बिगड़ने पर मौत हो गई अरजन की मौत की सूचना से पुलिस में हरकम को मच गया मौके पर पहुंची पुलिस ने म्रतक का शक कबजे में लेकर कारवाही सुरू कर दी